Zafran the mega mart में पाएं हर प्रोडक्ट पर five to fifty percent discount. Personal and baby care, grocery, breakfast and snacks, dairy and beverage, home and kitchen, ration का हर सामान मार्केट से कम दाम। The mega mart Zafran. आप ज़ाफ़रान मेगा मार्ट के वेबसाइट या कॉल करके घर बैठे ऑर्डर दे सकते हैं। सी ओ डी और U P I payment available, free home delivery. आप मोबाइल में ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. एक बार फिर महाराष्ट्र कोरोना की भयानक चपेट में है, जहां हर रोज पचपन हजार से भी ज्यादा कोरोना संक्रमित लोग सामने आ रहे हैं। ऐसे में महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे ने साफ साफ कह दिया है कि हालात ठीक नहीं है और Lockdown लगाना ही पड़ेगा, इसके अलावा कोई विकल्प नहीं बचा है। आपको बता दें कि आज सीएम उद्धव ठाकरे ने सभी दलों के नेताओं के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए एक बैठक की थी, जिसमें बीजेपी के पूर्व सीएम देवेंद्र फडणवीस समेत अनेक पार्टी के नेता मौजूद थे। महाराष्ट्र की परिस्थिति काफी खराब हो रही है। पंद्रह से बीस अप्रैल तक स्थिति काफी खराब हो सकती है, इसलिए संपूर्ण Lockdown लगाने का ऐलान दो दिन के भीतर किया जा सकता है। यानी कि महाराष्ट्र में संपूर्ण Lockdown लगने का ऐलान दो दिन के अंदर हो सकता है। नेताओं के साथ बैठक में सीएम उद्धव ठाकरे ने कहा है कि कोरोना की चेन तोड़ना जरूरी है, टीका लगने के बाद भी लोग संक्रमित हो रहे हैं। साथ ही सीएम ने यह भी कहा कि Lockdown लगाना जरूरी नहीं है, मगर कई दूसरे देशों ने भी कोरोना की चेन तोड़ने के लिए Lockdown लगाया है, इसलिए हमारे पास भी Lockdown के अलावा और कोई विकल्प अब नहीं बचा है, क्योंकि महाराष्ट्र में कोरोना संक्रमण को रोकना बेहद जरूरी है। बैठक के दौरान आठ दिन कड़े प्रतिबंध लगाने का इशारा सीएम उद्धव ठाकरे ने दिया है, अगर सभी लोग तैयार होंगे तो, जिसमें धीरे धीरे छूट भी दी जाएगी। नियम बनाने का समय लगेगा, इसलिए सरकार अगले दो दिन में महाराष्ट्र में संपूर्ण Lockdown लगाने का फैसला ले सकती है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.